चीन की फैशन कंपनी शीन की भारत में हो रही वापसी पर सरकार ने भरोसा दिया है कि शीन के साथ रिलायंस रिटेल का जो एग्रीमेंट हुआ है, उसके तहत शीन को किसी भारतीय कस्टमर के डेटा का एक्सेस नहीं दिया जाएगा। कारोबार का पूरा कंट्रोल रिलायंस रिटेल के पास रहेगा। 2020 में गलवान की घटना के बाद भारत में शीन के मोबाइल ऐप पर प्रतिबंध लगा दिया था। उस समय शीन अपने मोबाइल ऐप से भारत में लाइफस्टाइल प्रोडक्ट बेचती थी। करीब तीन साल बाद फिर से शीन की भारत में एंट्री हो रही है। सर, क्या अरेंजमेंट है और किस तरीके के रिस्क दिख रहे हैं?
शुभम, शीन भारत क्यों आ रही है, बड़ा दिलचस्प घटनाक्रम है। इस पूरे घटनाक्रम को जब करीब से आप देखें, जिस तरीके की सूचनाएं सरकार की तरफ से दी जा रही हैं, कंपनी की तरफ से आ रही हैं और बाकी हैं, उन्हें देखें तो काफ़ी कुछ शीन भारत सरकार और रिलायंस के बीच काफ़ी कुछ नए तरीके के अरेंजमेंट होते दिखाई दे रहे हैं। पहली चीज़ तो जो मौजूदा कानूनी परिस्थिति, उस हिसाब से सरकार ने कहा है कि शीन का स्वागत है। शीन आ, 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 को चूँकि भारत की कंपनी रिलायंस के साथ आ रही है और उसकी सब्सिडरी के तौर पर आ रही है और ये गारंटी दी जाएगी कि शीन का शीन भारतीय लोगों के डेटा को एक्सेस नहीं करेगी या वहाँ नहीं ले जाएगी, तो इसलिए शीन के ऊपर कोई प्रतिबंध नहीं होगा। दूसरी चीज़ है कि शीन को एफडीआई नहीं ला रही तो शीन को एफआईपी भी मंजूरी अप्रूवल की भी जरूरत नहीं होगी मौजूदा परिस्थितियों में, जब तक कि कोई एफडीआई का या विदेशी निवेश का प्रपोजल नहीं आता है। अब शीन भारत क्यों आ रही है ये देखना थोड़ा दिलचस्प है। तो जब हम तथ्यों में जाते हैं भीतर तो ऐसा पता चल रहा है कि रिलायंस शीन के साथ मिलकर एक हंड्रेड परसेंट सब्सिडरी बनाना चाहते हैं, एक इंडियन फर्म बनाना चाहते हैं जो भारत से शीन के ग्लोबल ग्राहकों को गारमेंट्स की सप्लाई करेगी। यानी अभी शीन के, के जो अंतर्राष्ट्रीय ग्राहक हैं वो चीन में बनने वाले कपड़ों का कपड़े कपड़ों का आ, का इस्तेमाल करते हैं। जो शीन जो यूरोप के और अफ्रीका के, के देशों को जो कपड़ों का गारमेंट्स का निर्यात करती है वो चीन में बनने वाले हैं। कोशिश ये की जा रही है कि अब इसी तरीका का उसका करीब करीब 20 से 25 परसेंट हिस्सा भारत से आए। अभी ये स्पष्ट नहीं है कि क्या ये साझेदारी केवल एक्सपोर्ट के लिए बनाई जा रही है, क्योंकि अगर एक्सपोर्ट ओरिएंटेड यूनिट है तो इस बात के संकेत है कि शायद रिलायंस और चीन के साथ मिलकर टेक्सटाइल सेक्टर में किसी एक्सपोर्ट ओरिएंटेड यूनिट की तैयारी की जा रही है। और क्या ये तैयारी पीएलआई के तहत आएगी, इसके लिए पीएलआई लिया जाएगा, यह भी कहना स्पष्ट नहीं है। दूसरी चीज़ ये कि क्या शीन के कपड़ों का भारत में आयात होगा, इंपोर्ट होगा, और अगर शीन के कपड़ों का भारत में इंपोर्ट हो, होगा और उसे उसे रिलायंस रिटेल के जरिए बेचा जाएगा तो ये परिस्थिति भी, ये व्यवस्था भी अभी स्पष्ट नहीं है। लेकिन जो वेंचर बनाया जा रहा है उस वेंचर के जो मोटे मोटे प्रारूप हमें दिखाई दे रहे हैं उससे ऐसा लग रहा है कि शीन के की तकनीक और शीन के गारमेंट और यार्न और, और शीन के डिज़ाइन के आधार पर भारत में शायद कपड़े बनेंगे और उनका ग्लोबल मार्केट में निर्यात होगा।